हेलो एवरीवन, एक नए क्वेश्चन के साथ। और हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका irodov के नए क्वेश्चन के साथ, क्वेश्चन नंबर 1.98। इस क्वेश्चन में काफ़ी आसान है ये। At the moment t equals to 0, a particle of mass m starts moving due to a force F naught equals to sin F naught sin omega t. Find the distance covered by the particle as function of time. Draw the approximate plot of this function. ये वाला पार्ट आप करिएगा, ये मैथ्स का पार्ट है, मैं फंक्शन निकाल के देता हूँ आपको। ठीक है बच्चों, तो शुरू करते हैं। F equals to vector F equals to F naught sine omega t. एक बात तो तय है, एफ नॉट कांस्टेंट है, तो मान लेते हैं ये एक्स के एक्स एक्स के अलॉन्ग ही लग रहा है, है ना, और प्लस माइनस ज़्यादा ज़्यादा हो सकता है साइन ओमेगा टी, तो पार्टिकल हमेशा एक्स एक्सिस के अलॉन्ग ही मूव करेगा। रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है इसलिए इसको मैं एम ए से इक्वेट कर सकता हूँ, तो ये आ गया F naught by M sine omega t. A को मैं लिख सकता हूँ D V by D T बच्चों, F naught by M sine omega t d t. इसको इंटीग्रेट करते हैं बच्चा पार्टी, स्टार्ट कर रहा है रेस्ट से, क्वेश्चन में पढ़ लीजिए आप। और ये आया जीरो से टी, जीरो से टी, इसको एक बार इंटीग्रेट करके देख लेते हैं, तो ये आ गई वेलोसिटी v और ये आ गया F naught vector by M, ठीक है। और ये इंटीग्रेशन कितना आएगा, ओमेगा से डिवाइड किया और ये आया माइनस कॉस ओमेगा टी, आपको पता होना चाहिए भाई, है ना। ये वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, ये आएगी F naught vector upon M omega one minus cos omega t, ये आ गई वैल्यू, ठीक। अच्छा, अब v की वैल्यू मैंने रखी d x by d t, क्योंकि x axis के लॉन्ग चल रहा है, मैंने ऐसा माना है, तो चाहे तो आप यूनिट डायरेक्शन है इसलिए अब वेक्टर का सिंबल हटा रहा हूं मैं, m omega one minus cos omega t d t. इसको भी बच्चों इंटीग्रेट करते हैं। मैं मान लेता हूँ x बराबर जीरो से स्टार्ट करता है, तो जो आएगा वो x कोऑर्डिनेट होगा, ठीक है। तो कितना आया, ये आया x इक्वल्स टू, ये पोजीशन है ध्यान रखना, डिस्टेंस नहीं है, F naught upon M omega, यहाँ से इंटीग्रेशन आया t minus one by omega sine omega t.
जीरो से टी, जीरो से टी डालकर देख भी लें तो यही सेम आने वाला है। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आती है बच्चों, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दें, ये आ गया m omega square omega t minus sine omega t. अब मैथ्स के विद्वान हो, इतना तो पता ही होगा कि omega t will always be greater और equal than sine omega t. That means x will always be positive. पहली चीज ये देख लीजिए, x हमेशा पॉजिटिव होगा, पहली चीज। दूसरी चीज, ओमेगा टी अगर हमेशा ही साइन ओमेगा टी से बड़ा है हर टाइम पर, तो कभी भी x कम नहीं होगा, तो हमेशा x बढ़ता ही जाएगा। आप टाइम बढ़ाते जाइए, क्योंकि साइन ओमेगा टी का ग्राफ आपको पता होगा ऐसा होता है, और ये है ओमेगा टी का ग्राफ, तो ये हमेशा omega t sine omega t से बड़ा होगा। इसका मतलब इनका डिफरेंस हमेशा पॉजिटिव आएगा इसका, और ये हमेशा टाइम के साथ क्या होता जाएगा बच्चों, बढ़ता जाएगा। और अगर ऐसा है कि x कोऑर्डिनेट हमेशा टाइम के साथ बढ़ रहा है, कभी घट नहीं रहा है, इस बात को आप ऐसे यूं भी देख सकते हैं कि अगर वेलोसिटी की बात करें तो जिन पॉइंट पर वेलोसिटी ज़ीरो हो रही है उन पॉइंट पर उसका डेरिवेटिव देख लीजिए जरा ध्यान से। वापस से मैक्सिमम मिनिमा की अगर बात आपने पढ़ी हुई है तो आप ऐसे भी देख सकते हैं। फिलहाल ये बात तो तय है बच्चों, ये वैल्यू वन से हमेशा छोटी होती है, ये वैल्यू हमेशा वन से छोटी है और ये हमेशा इंक्रीजिंग है, ऑलवेज इंक्रीजिंग है। अरे है ना इंक्रीजिंग, ठीक है भाई। तो अगर ये हमेशा इंक्रीजिंग है और ये हमेशा वन और उसके बीच में है, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि ये पार्टिकल हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन में चलेगा? या यहाँ से कोई बात नहीं, यहाँ से देख लो, यहाँ से देखो, cos omega t is always less और इक्वल देन वन। क्या मैं कह सकता हूँ one minus cos omega t that is velocity, velocity सीधा वेलोसिटी पे लिखता हूँ, वेलोसिटी ये यहीं से देख लेते हैं, this velocity is always greater और इक्वल देन जीरो। क्या कभी भी ये वेलोसिटी निगेटिव होगी? पार्टिकल चलेगा, रेस्ट पर आएगा, चलेगा, रेस्ट पर आएगा, चलेगा, रेस्ट पर आएगा, ऐसा होगा, फिर चलेगा, ठीक है ना। चेक कर लिया तो इसका मतलब, इसका मतलब ये ही डिस्टेंस होगी, क्योंकि पार्टिकल कभी टर्न नहीं ले रहा है। तो सेम इस distance omega t minus sine omega t, ये है भैया डिस्टेंस की वैल्यू। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही शानदार। चलिए साहब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा ये आंसर है इस क्वेश्चन का, और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या होता है। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।